इस फिल्म में हम देखेंगे कि कैसे एक 85 लड़की अपने भाई को अपने साथ सोने के लिए सड्यूस करती है और इस लड़की ने अपने भाई से एक राज भी चुपाया होता है और ये राज क्या होता है हम इस वीडियो में देखेंगे इस मूवी का नाम है नताशा और इसे IMDb पर रेटिंग मिली है 6.1 फिल्म के शुरुआत में हम देखते हैं मार्क को जो 16 साल का होता है और अपने दोस्तों के साथ पार्टी करता है पार्टी करने के बाद मार्क अपनी एक दोस्त के साथ इंटिमेट भी होने वाला होता है पर इसके अंकल आज उन लोगों से मिलने आने वाले है बाद में मार्क के अंकल अपनी होने वाली वाइब जीना के साथ उनके घर पर आते है जीना असल में रशिया से आती है जब वो सब लोग एक साथ बैट कर लंच कर रहे होते है तब मार्क का ध्यान बार-बार जीना के ब् और शायद रशिया की लड़किया वैसी ही होती है जीना की इसके पहले भी एक शादी हो चुकी होती है और उसकी पहली शादी से उसकी एक बेटी भी होती है जिसे लाने के लिए जीना वापिस रशिया जाती है कुछ दिनों के बाद वो सब लोग जीना और उसकी बेटी को लेने के लिए एरपोर्ट पर जाते हैं वहाँ पर मार्क मिलता है जीना की बेटी नताशा से जो 14 साल की होती है कुछ दिनों के बाद मार्क के अंकल और जीना की शादी हो जाती है तब मार्क बस नताशा को ही देखते रहता है तब नताशा वहाँ पर बैट कर बोर हो जाती है शादी के बाद सब लोग मार्क के घर में वापस जाता है तब मार्क नताशा को अपना घर दिखाता है मार्क उसे अपने रूम में लेकर जाता है मार्क उसे कहता है कि मैं तो बस यहाँ पर टीवी देखता हूँ और पढ़ाई करता हूँ तब नताशा उसे पूस्ती है कि क्या तुम अपनी रूम में किसी लड़की के साथ कभी सोई नहीं हो तब मार्क यह सुनकर चौक जाता है और पूसता है कि तुम तो बस 14 साल की हो तुम ये बाते कैसे कर सकती हो क्या तुमें शर्म नहीं आती तब नताशा कहती है कि मुझे कोई फर्फ नहीं पड़ता क्योंकि मैंने अब तक 100 बार कर चुका है और अगर तुम जाहो तो मैं तुम्हारे साथ भी कर सकती हूँ मार्क उसे कहता है कि हम लोग अप कजन्स है और मेरे अंकल ने तुम्हारी मॉम से शादी कर लिये तब नताशा कहती है कि मेरी मॉम बहुत घटिया औरत है और यही पर अपनी पूरी जिंदगी बिताने वाली है यहाँ पर उसका कोई दोस भी नहीं है इसलिए तुम उसके साथ टाइम स्प्रेंट करो और वैसे भी वो तुम्हारी कजन है अगले दिन मार्क नताशा के घर पर जाता है जहाँ पर जीना उसे बैटने के ले कहती है और उसके साथ बाते करती है और उसे बताती है कि नताशा बहुत अलग लड़की है वो हमेशा अकेले रहती है इसलिए अगर नताशा उससे गुसा हो जाए तो मार्क को बुरा नहीं मानना चाहिए इसके बाद जीना नताशा को बुलाती है और उनके बीच किसी बात का जगड़ा चल रहोता है इसलिए नताशा गुसे में वहाँ से चली जाती है तब मार्क भी उसके पीछे जाता है बाहर में नताशा मार्क को बताती है कि वो अपनी मॉम की तरफ देखना भी ने चाहती है वो अपनी मॉम से बहुत नफरत करती है उसकी मॉम ने उसे यहाँ पर लाकर उसकी लाइफ बरबात कर दिया इसके बाद मार्क उसे अपने दोस्त रूफस के घर में लेकर जाता है मार्क नताशा को उसके घर तक छोड़ देता है और नताशा उससे कहती है कि कल मैं तुमारे घर आऊंगी फिर हम देखते है कि अगले दिन नताशा मार्क से मिलने पहुच जाती है वो लोग कुछ देर बैट कर बाते करते है और मार्क उसे बताता है कि वो कौन सी बुक पढ़ रहा है इसके बाद वो लोग साइकलिंग करने बाहर जाता है फिर हम देखते है कि मार्क अपने दोस्तों के साथ मिलकर मेरवाना यानि की गांजा बेशता है और इस बारे में नताशा को पता चुछ जाता है और वो उससे पूचती है कि क्या मैं भी थोड़ा सा मेरवाना स्मोक कर सकती हूँ अगले दिन नताशा फिर से उसके घर पर जाती है तब मार्क उसके लिए थोड़ी सी वीड लेकर आता है और पहले वो खुद स्मोक करता है और फिर नताशा को भी अपने साथ स्मोक करवाता है फिर नताशा मार्क की परमेशन को लेकर उसके लैप्टॉप को शुरू करती है फिर तभी लैप्टॉप में अचानक से पॉन वीडियो शुरू हो जाती है जो मार्क बन करना भूल गया था और ये देखकर नताशा को बड़ा मज़ा आता है तभी नताशा लैप्टॉप को लेकर मार्क के पास आती है और उसे कहती है कि मैं तुम्हें कुछ दिखाना चाती हूँ फिर नताशा उसे अपनी खुद की निवड फोटोस दिखाती है और बताती है कि वो खुद भी पौन विडियोस बनाती है नताशा उसे पूछती है कि क्या तुम मेरे साथ करना चाहते हो और मार्क के जवाब देनी से पहले ही नताशा अपनी ब्रा उतार देती है और फिर मार्क के सामने अपनी अंडर्वेर में खड़ी हो जती है और कुछ दिरबाद और अपनी अंडर्वेर को भी निकाल देती है नताशा उसे kiss करने लगती है और वो लोग वही पर मार्क के room में intimate होते हैं नताशा मार्क को बताती है कि वो 12 साल की थी तब से वो ये काम कर रही है क्योंकि उसे इसके अच्छे पैसे मिल जाते है नताशा उससे कहती है कि उसकी मॉम को भी इस बारे में पता चल गया था उसकी मॉम ने उसे कुछ कहा तो नहीं पर वो नताशा के कमाय हुए पैसों के प पूरा शहर भी गुमाता है। पर रहने आ सकती हो। पता है कि तुम इस लड़के के साथ क्या क्या करती हो। ये सुनते बराबर नताशा को बहुत गुसाता है और वो जीना को मारने लगती है। मर मार्क के डैड उसे रोग देते है, फिर नताशा को जीना के साथ वापस जाना ही पड़ता है, अगले दिन मार्क उससे मिलने जाता है, तब जीना उसे कहती है कि इसमें तुम्हारी कोई गलती ने, ये सब नताशा की गलती है, वो तो जवान आदमियों के साथ भी सोती है, और तुम तो बस अभी छोटे बच्चे हो जीना मार्क को कहती है कि तुम यहाँ से चले जाओ और उसे नताशा से मिलने भी नहीं देती है और दर्वाजा बंद कर देती है कुछ टाइम के बाद नताशा देर रात को मार्क के घर में अपना पूरा सामान लेकर पहुँच जात थी ताकि उन दोनों के भी जगड़ा हो जाए और वो लोग एक दूसरे से अलग हो जाए क्योंकि मैं अपनी मौम के हाथों तुमारे अंकल की लाइफ को बरबाद होते नहीं देखना चाहती थी उसकी बाते पूरी होने के बाद मार्क उसे अपने घर में लेकर जाता है और उसे रात बर वहाँ पर रुकने देता है सुबह होते बराबर मार्क उसे अपने बचाय हुए पैसे देता है ताकि वो अच्छे से जा सके फिर नताशा सुबह सुबह ही अपना सामान लेकर वहाँ से चली जाती है मार्क की फैमली के लोग परिशान हो रहे होते है कि कैसे उ उसके अंकल ने अचानक से अपनी शादी तोड़ दी क्योंकि उन लोगों को सजबात का कुछ पता ही नहीं होता और मार्क भी उन्हें कुछ नहीं बताता है। क्योंकि वो समझ जाता है कि उसका फिर एक बार कट चुका है और यह फिल्म यही पर एंड हो जाती है।